सो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप कैसे आपके Infinix Hot 11 smartphone के अंदर एलईडी नोटिफिकेशन इनेबल कर सकते हो। ये काफ़ी इनहेंस कर देता है आपके स्मार्टफोन के लुक को और ये काफ़ी ज़बरदस्त लगता है देखने में। इसके अंदर आपको काफ़ी सारे कलर्स भी देखने के लिए मिल जाते हैं और यहाँ पर आपको जब भी आपको कोई नोटिफिकेशन आएगा या फिर कोई मैसेज आएगा या फिर आप आपका स्मार्टफोन चार्जिंग को लगाओगे तो ये ग्लो करने वाला है और ये काफ़ी ज़बरदस्त लगता है देखने में। इसी प्रकार का mobile related content daily upload होता रहता है हमारे चैनल पर, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को। स्टार्ट कर लेते हैं हमारी ये बेहतरीन सी वीडियो।
तो दोस्तों, अगर आपको भी आपके स्मार्टफोन के अंदर एलईडी नोटिफिकेशन इनेबल करना है तो वो आप कैसे कर सकते हो, आज की इस वीडियो में आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो दोस्तों, यहाँ पर आपको एलईडी नोटिफिकेशन इनेबल करने के लिए एक ऐप इंस्टॉल करना पड़ेगा जो कि एक काफ़ी छोटे एमबी का ऐप है और यहाँ पर आपको ये कैसे इंस्टॉल करना है वो आगे आपको वीडियो में देखने के लिए मिल जाएगा। सो दोस्तों, यहाँ पर इस ऐप को आपको सिंपली इंस्टॉल कर लेना है और यहाँ पर आपको सिंपली जैसे ही आप इसे ओपन करते हो तो इसे आपको इनेबल के ऊपर क्लिक करके बैक कर देना है। इसके बाद जो भी आपको यहाँ पर अलाउ अलाउ कर देना है, जो भी यहाँ पर कैंसिल हुआ रहेगा यहाँ पर अलाउ करके यहाँ पर आपको सिंपली बैक के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर ऐसे कुछ प्राइवेट पॉलिसी आपको देखने के लिए मिल जाती है। अगर आपको प्राइवेट पॉलिसी अगर रीड करनी होगी तो आप सिंपली रीड भी कर सकते हो। यहाँ पर रीड होने के बाद आपको सिंपली एग्री के ऊपर क्लिक करना है और जो हमारा ऐप का इंटरफेस है वो यहाँ पर खुल चुका है और यहाँ पर काफी सारी सेटिंग आपको देखने के लिए मिल जाती है। इसके बाद आपको सिंपली मेन सेटिंग्स के अंदर चले जाना है दोस्तों और रिक्वायर्ड परमिशन के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद इंडिपेंडेंट लाइट कंट्रोलर यहाँ पर आपको नजर आ रहा होगा, इसके ऊपर आपको सिंपली क्लिक कर देना है और यहाँ से आपको डाउनलोड ऐप के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर एओई जो तीनों दिख रहे इसको आपको सिंपली तीनों के ऊपर जाकर यहाँ पर अलाउ करना पड़ेगा और यहाँ पर अगर आपके स्मार्टफोन के अंदर ऐसा कुछ आता है तो इसके बाद आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करके इसे ओके कर देना है। ओके के ऊपर जैसे ही क्लिक करते हो जो यहाँ पर अलाउ हो चुका है हमारा जो सेटिंग है, उसके बाद आपको सिंपली ये दोनों भी यहाँ पर उसी प्रकार से अलाउ कर देने हैं। सो दोस्तों, ये अलाउ कर लेता हूँ मैं और उसके बाद दिखाता हूँ आपको आगे की सेटिंग्स क्या करनी है। सो दोस्तों, यहाँ पर तीनों जो सेटिंग्स है वो अलाउ हो चुकी है। इसके बाद आपको सिंपली बैक चले जाना है। बैक होने के बाद यहाँ पर आपको इंडिपेंडेंट लाइट कंट्रोलर के नीचे यहाँ पर नोटिफिकेशन एसेस वाली सेटिंग नजर आ रही होगी, उसके ऊपर आपको सिंपली क्लिक करना है और इनेबल के ऊपर क्लिक करके इसे नोटिफिकेशन एसेस दे देना है, इसके अलाउ कर देना है और यहाँ पर अलाउ करके यहाँ पर टिक करके यहाँ पर ओके कर देना है। ओके जैसे ही करते हो दोस्तों, यहाँ पर अलाउ हो चुकी है हमारी सेटिंग और यहाँ पर टिक मार्क भी आ चुकी है। टिक मार्क आने के बाद यहाँ पर कुछ भी आपको छेड़छाड़ नहीं करनी, ऑप्शनल परमिशन में भी आपको कुछ भी नहीं करना है। इसके बाद आपको सिंपली सेव के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर फ्री वाले के ऊपर क्लिक करना है। फ्री वाले के जैसे ही ऊपर क्लिक करते हो यहाँ पर वीडियो आ जाएगा और वीडियो देखती ही है हमारी सेटिंग है वो सक्सेसफुली सेव हो जाएगी।
सो दोस्तों इसे सेव करने के लिए यही कुछ आपको रास्ता अपनाना पड़ेगा, वरना ये ऐप पेड है। अगर आपको पेड वर्जन भी लेना होगा तो इसे आप सिंपली ले सकते हो। सेटिंग सेव सक्सेसफुली आ चुका है दोस्तों। इसके बाद आपको सिंपली बैक आ जाना है, ऐप सेटिंग्स के अंदर चले जाना है और यहाँ पर आपको when to turn on edge LED notification इसके ऊपर क्लिक करना है और आपको ये कब चाहिए, नोटिफिकेशन आती है किसी ऐप की तो चाहिए या फिर चार्जिंग के वक्त चाहिए, म्यूजिक सुनते वक्त, कॉलिंग के वक्त, तो यहाँ पर कई सारे ढेर सारे ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाती है। इसके बाद आपको नोटिफिकेशन के ऊपर क्लिक करना है, आपको डिस्प्ले ऑन चाहिए या फिर ऑफ, कब चाहिए एलईडी नोटिफिकेशन, आपका डिस्प्ले ऑन रहेगा तब या फिर ऑफ रहेगा तब, तो यहाँ पर ऑलवेज करेंगे हम, ऑलवेज ऑन ऑफ जैसा भी होगा। इसके बाद आपको कुछ भी छेड़खानी नहीं करनी इस सेटिंग्स के अंदर। अब चार्जिंग को अगर आपको चार्जिंग के वक्त भी चाहिए तो यहाँ पर उसी प्रकार की सेटिंग्स कर लेनी है, ऑलवेज ऑफ और ऑन। इसके बाद नीचे चले जाना है और यहाँ पर आपको एडजस्ट ब्राइटनेस वगैरह इस दर कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। इसके बाद आपको सिंपली सेव के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको फ्री के वाले के ऊपर क्लिक करना है और इसे सेव कर लेना है। सेटिंग सेव सक्सेसफुली यहाँ पर आ चुका है दोस्तों, जैसे कि आप आप देख सकते हो। तो दोस्तों जो हमारी थर्ड सेटिंग है वो काफी मेन सेटिंग है, लाइटनिंग सेटिंग। इसको आपको ध्यान से देखना पड़ेगा तभी कुछ एलईडी नोटिफिकेशन आप आपके स्मार्टफोन के अंदर इनेबल कर सकते हो। इसके बाद लाइटनिंग सेटिंग्स के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर डिवाइस स्क्रीन कॉर्नर के ऊपर क्लिक करना है। अगर आपको उस कॉर्नर में भी चाहिए एलईडी नोटिफिकेशन तो यहाँ से आप सेटिंग्स कर सकते हो। दोस्तों यहाँ पर कॉर्नर में हमें नहीं चाहिए तो यहाँ पर हम सिंपली इनेबल नॉच सपोर्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर एडजस्ट ऑटोमेटिकली, तो यहाँ पर आपको एडजस्ट मैनुअली के ऊपर क्लिक करना है और आपको नॉच टाइप कौन सी ओ वी यू जो भी है वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेनी है। इसके बाद यहाँ से ध्यान से देखिए दोस्तों, यहाँ पर सेटिंग करनी है आपको नॉच विड्थ की। यहाँ पर आपको फर्स्ट सेटिंग है वो यहाँ पर 80 कर देनी। उसके बाद जो हमारी नॉच हाइट है उसको यहाँ पर 83 के आसपास यहाँ पर आपको कर देना है, 82 83 के आसपास, तो यहाँ पर 82 कर देते हैं हम। और इसके बाद जो हमारी थर्ड सेटिंग है उसको 82 कर देना है और जो फोर्थ सेटिंग है उसको आपको 22 कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे चले जाना है। अगर आपको थिकनेस बढ़ानी होगी एच एलईडी नोटिफिकेशन की तो यहाँ पर देख सकते हो जो इनेबल हो चुका है उसको अगर आपको थिकनेस बढ़ानी होगी तो यहाँ से आप सिंपली थिकनेस बढ़ा सकते हो। इसके बाद यहाँ पर लाइटनिंग प्लेसमेंट के ऊपर क्लिक करना है। अगर आपका यहाँ पर अराउंड नॉच ओनली के ऊपर छोड़ के यहाँ पर जो भी सेटिंग होगी जिसके ऊपर भी क्लिक होगा उसके ऊपर से हटा के यहाँ पर आपको अराउंड नॉच ओनली के ऊपर क्लिक कर देना है। अगर आपको होल स्क्रीन में चाहिए तो अराउंड होल स्क्रीन के ऊपर क्लिक कर सकते हो आप, पर हमें अराउंड नॉच ओनली के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद नीचे आ जाना है। यहाँ पर एज स्टाइल के ऊपर जैसे ही आप क्लिक करते हो यहाँ पर जो शाइन के ऊपर क्लिक है उसको आपको फॉलो के ऊपर क्लिक कर देना है। फॉलो के ऊपर जैसे ही क्लिक करते हो तो ये रोटेट होने लग जाएगी। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो जो हमारी एलईडी नोटिफिकेशन है वो रोटेट हो रही है।
इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे चले जाना है लाइटनिंग मोड में। तो यहाँ पर ये पूछ रहा है कि आपको कंटिन्यूअसली चाहिए या फिर ये 50% से अगर आपकी बैटरी लेस चार्ज होगी तो ये बंद हो जाएगा ऑटोमेटिकली। सो दोस्तों यहाँ पर कंटिन्यूअसली भी रख सकते हो और यहाँ पर यहाँ पर 50% का भी रख सकते हो। सो दोस्तों यहाँ पर एज कलर अमाउंट के ऊपर क्लिक करना है। अगर यहाँ पर आपको रेनबो स्टाइल रखना है तो यहाँ पर रेनबो के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर रेनबो स्टाइल आ चुका है। इसके अंदर आपको काफी सारे ऑप्शन देखने के लिए मिल जाते हैं, जैसे स्पेक्ट्रम का भी ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है जो कि यहाँ पर आप देख सकते हो काफी बढ़िया लगता है। इसके बाद अगर आपको एक ही कलर में यहाँ पर एलईडी नोटिफिकेशन रखना है तो वन कलर के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से आप सिंपली इसे चेंज कर सकते हो। जो आपको कलर चाहिए वो यहाँ पर आप सिंपली रख सकते हो। सो दोस्तों यहाँ पर आप सिंपली कलर चेंज कर सकते हो। इसके बाद टू कलर आपको रखना होगा दो कलर में, तो यहाँ पर दो कलर में भी आप सिंपली इसे रख सकते हो और यहाँ पर इनेबल कर सकते हो। सो दोस्तों यहाँ पर जो हमारा दो कलर्स में है वो यहाँ पर इनेबल हो चुका है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो। इसके बाद अगर आपको तीन कलर में रखना होगा तो यहाँ पर थ्री कलर्स के ऊपर क्लिक करना है और जो हमारा थ्री कलर्स में वो यहाँ पर यहाँ पर देख सकते हो आप काफी अच्छी तरीके से यहाँ पर यहाँ पर सेव हो चुका है। सो दोस्तों यहाँ पर रेनबो स्टाइल के ऊपर क्लिक कर देना है। रेनबो स्टाइल काफी बेहतरीन लगता है। इसके बाद यहाँ पर लाइटनिंग प्लेसमेंट के या लाइटनिंग इफेक्ट के ऊपर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देखने के लिए मिल जाते हैं, normal, glow and dash. Normal के अंदर ऐसा कुछ दिखता है दोस्तों, और अगर इसको ग्लो करते हैं आप तो ये जो हमारी अराउंड नॉच है वो यहाँ पर ग्लो हो जाती है। और अगर आप इसे डैश करते हो तो डैश डैश वाला यहाँ पर ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाता है। इसके बाद में अगर आपको सजेस्ट करूँ तो यहाँ पर आपको सिंपली ग्लो के ऊपर क्लिक करना है। अगर आपको इसकी स्पीड बढ़ानी होगी, जो रोटेशन की स्पीड है वो यहाँ पर कम ज्यादा करनी होगी तो यहाँ से आप सिंपली इसे कम ज्यादा भी कर सकते हो। पर यहाँ पर आपको थ्री के ऊपर यहाँ पर मिनिमम रख देना है और यहाँ पर इसे सेव कर लेना है। सेव करने के बाद यहाँ पर आपको वीडियो देखने के लिए मिल जाएगा और जो हमारी सेटिंग है वो सक्सेसफुली सेव हो चुकी है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं सेटिंग सेव सक्सेसफुली आ चुका है। सो दोस्तों इसके बाद आपको सिंपली नीचे आ जाना है और प्रीव्यू के ऊपर क्लिक करना है। सो दोस्तों यहाँ पर आप प्रीव्यू देख सकते हो और यहाँ पर देख सकते हो काफी बेहतरीन लग रहा है। दोस्तों अगर आपको ये प्रोसेस करनी होगी और ये ऐप इंस्टॉल करनी होगी तो आपको डिस्क्रिप्शन में opthedigitalking के सामने यहाँ पर आपको एक लिंक मिल जाएगी। उस लिंक के द्वारा आप इसे इंस्टॉल कर सकते हो और आपके प्रोसेस कर सकते हो आपके मोबाइल के अंदर और इस एलईडी नोटिफिकेशन को इनेबल कर सकते हो। सो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।